नमस्कार दोस्तों, ब्लैक और white fungus के बाद अब एक नया fungus आया है जिसका नाम है Yellow Fungus और इसको ब्लैक और white fungus से भी ज़्यादा खतरनाक बताया जा रहा है। यूपी के गाजियाबाद में सबसे पहला Yellow Fungus का केस सामने आया है। ये जो Yellow Fungus है उसको Moucorsepticus भी कहा जाता है। ये जो Yellow Fungus है ये रेप्टाइल्स में पाया जाता था, मगर इंसान में ये पहली बार है। Yellow Fungus भी कोई नई बीमारी नहीं है, ये हमारे इन्वायरमेंट में पहले से ही मौजूद है। Yellow Fungus भी ब्लैक और white fungus की तरह ही है, मगर ये इन दोनों से ज़्यादा खतरनाक है क्योंकि ये शरीर के अंदर से शुरुआत होता है। जहां Black fungus आपके फेस से स्टार्ट होता है, वहीं Yellow Fungus आपके बॉडी के इंटरनल ऑर्गन और इंटरनल प्रोसेस को हार्म करके symptoms बताता है, इसलिए तो ये इतना घातक है। Yellow Fungus से संक्रमित होने के बाद आपको पहले ही दिन ट्रीटमेंट की ज़रूरत पड़ेगी, नहीं तो ये जानलेवा भी साबित हो सकता है। अब बात करते हैं इसके symptoms क्या हैं, तो इसके symptoms हैं शरीर में कमज़ोरी लगना, भूख नहीं लगना, खाने का मन नहीं करना और वज़न कम होना। Yellow Fungus होने का मुख्य कारण है बैड हाइजीन, गंदगी। आपके आसपास की सफाई बहुत ज़रूरी है और बासी खाने से बचे क्योंकि ये बैक्टीरिया को ग्रोथ करता है। अब बात करते हैं Yellow Fungus का ज़्यादा खतरा किसे है। कमज़ोर इम्यूनिटी, वीक हेल्थ और बहुत सारे Disease जैसे डायबिटीज़, कोलेस्ट्रॉल, जिन लोगों को ये सब है उन्हें Yellow Fungus का ज़्यादा खतरा है। और जो स्टेरॉइड्स के हाई डोज लिए हुए हैं उन्हें भी ज़्यादा रिस्क है। और अगर ये सब Disease आप में नहीं है तो आप बिल्कुल स्वस्थ हैं और बाहर कहीं भी निकले तो मास्क ज़रूर पहने और अपना इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए रोटी में घी लगाकर ज़रूर खाएं।
और ऐसी ही जानकारी वाले videos के लिए हमारे चैनल Shocking facts को सब्सक्राइब कर ले।